सबसे पहले हम एक छोटा सा न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, जिससे बाद में जो DAG के ऊपर हम theory समझने वाले हैं वो theory आपको और ज़्यादा अच्छे से समझेगी, और उसके बाद हम एक university लेवल का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और शायद से उसके बाद और एक सॉल्व करेंगे, राइट। अब शुरू करते हैं। यह हमारा सबसे पहला न्यूमेरिकल है। अब इस न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, a into B plus B, right. सबसे पहले हम इसका सिंटैक्स ट्री बनाएंगे, उसके बाद DAG बनाएंगे, और ऐसा करने के पीछे का रीजन आपको बाद में पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसके अंदर सबसे पहले हम a into B को पकड़ते हैं, राइट। तो अभी a into B को हम कैसे लिखेंगे, a into B, right. और उसके बाद क्या है, this plus b, okay. तो this plus b हो गया सिंटैक्स ट्री, राइट। अब हम इसका DAG बनाते हैं। अब DAG के अंदर तुम्हें एक चीज समझने की जरूरत है, which is जैसे यहाँ पे बी बी बार बार रिपीट हो रहा है, DAG के अंदर ऐसी चीजें बार बार रिपीट नहीं हो सकती, उसके अंदर हमें एक ही बार बी लिखना पड़ेगा, राइट। तो कैसे करेंगे, देखो सेम अप्रोच अपनाने वाले हैं, ए इंटू बी तो A into B, right, and this plus B तो this plus, अब यहां पे देखो हम बी नहीं लिख सकते क्योंकि अगर हमने बी लिख लिया तो फिर बी बार बार रिपीट होगा, फिर इसमें और इसमें फर्क ही क्या है, राइट। तो अब हमें ऐसा कुछ करना है जिससे यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बी भी ना आए और इस चीज का मतलब भी ना चेंज हो। तो अभी हम ऐसा क्या करेंगे, देखो हमें ये पता है कि यहाँ पे हम एक एक्स्ट्रा बी लिख नहीं सकते, और हमें ये भी पता है कि यहाँ पे एक बी ऑलरेडी है, तो instead of writing a B here हम डायरेक्टली इसको इसके साथ कनेक्ट कर देंगे, हो गया DAG. देखो a into B plus B, a into B plus B, खत्म, यही तो DAG है। सारे के सारे रूल्स को ओबे करके हमने ये बना लिया, ओके। अब हम DAG के ऊपर थोड़ी सी theory पढ़ लेते हैं। देखो अगर तुम्हारे सामने एक एक्सप्रेशन है तो सिंटैक्स ट्री और DAG ये दोनों उस एक्सप्रेशन को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं, ठीक है। अब मैं मानता हूं कि DAG थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट DAG के तीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फायदे हैं। फायदा नंबर वन, DAG के अंदर क्या होता है, जो ट्री होती है उस ट्री की साइज रिड्यूस हो जाती है। अब यहां पे ही तुम कंपेयर करके देख लो, इस ट्री की साइज बड़ी है या इस ट्री की, इस ट्री की साइज बड़ी है और इस ट्री की साइज कम है, रिड्यूस साइज है, और यही फायदा होता है DAG का। दूसरा फायदा यह है कि DAG जो है वो एक एक्सप्रेशन को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने का ऑप्टिमाइज तरीका है। अगेन यहीं पर ही तुम देख लो, यहाँ पे बी बी बार बार रिपीट हो रहा है, यहाँ पे क्या बी बी बार बार रिपीट हो रहा है, नहीं, तो which is more optimise तरीका, of course this is the more optimise तरीका, राइट। और इन दोनों फायदों के वजह से एक तीसरा बहुत ही ज्यादा भयंकर फायदा होता है, which is space बचती है, स्पेस की बचत होती है, ठीक है। अब यहाँ पे भले हम स्मॉल स्केल के ऊपर बात कर रहे हैं या स्मॉल स्केल में बात कर रहे हैं, बट जब लार्ज स्केल में बात होती है, जब बड़े-बड़े एक्सप्रेशंस होते हैं, तब बहुत ज्यादा स्पेस की बचत होती है, ठीक है। अब हम एक university लेवल का प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं, which is this. मैं ये रफ कर देता हूँ और उसके बाद हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। अब देखो, अगर सपोज हमने इस डायग्राम को कंसिडर किया तो यहाँ पे सबसे पहले हम ये वाला ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। अब इसके अंदर क्या है, b into सी, राइट। तो b into c, okay. अब इसके बाद क्या है, this plus a, तो this plus a, okay, ये ब्रैकेट हो गया। अब इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, सबसे पहले b into सी, तो अब यहाँ पे b into c already है, तो उसके बाद क्या है, b into c into a, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्योंकि b into c already है, इसलिए हम और एक b into c नहीं ले सकते, क्योंकि जैसे कि मैंने बोला था कि DAG के अंदर चीजें रिपीट नहीं होती, बट हमें इसका मीनिंग भी चेंज नहीं होने देना है। तो हम ऐसा क्या करेंगे जिससे एक और b into c भी ना आए और इसका मीनिंग भी चेंज ना हो। देखो b into c, b into c already है, इंटू ए करना है, राइट। तो यहाँ पे हम लिख देंगे इंटू और ऐसे b into c into a, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये वाला ब्रैकेट हो गया, ठीक है, जिसको ये प्लस लीड कर रहा है, राइट, और ये वाला ब्रैकेट हो गया जिसको ये इंटू लीड कर रहा है, राइट। तो अभी ये ब्रैकेट प्लस ये ब्रैकेट है, राइट। तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है, ये ब्रैकेट प्लस ये ब्रैकेट भी हो गया। अब ये पूरा का पूरा डिवाइडेड बाय सी है, ओके। अब मुझे थोड़ा सा रफ करना पड़ेगा और यहाँ पे कंस्ट्रक्ट और DAG ही बोला गया है, इसलिए हम DAG ही कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं और जनरली एग्जाम में कंस्ट्रक्ट DAG ही करने के लिए आएगा, सिंटैक्स ट्री कंस्ट्रक्ट करने के लिए तुम्हें नहीं बोलेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो अभी ये जो पूरा का पूरा है वो हमने बना लिया है और इसे ये जो प्लस है वो लीड कर रहा है, और अब इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को हमें डिवाइड करना है विथ सी। तो इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को हम डिवाइड करेंगे विथ सी, राइट। और अब ये जो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन है वो ये जो डिवीजन का साइन है वो लीड कर रहा है, ठीक है। और अब ये जो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन है is equal to D, right. तो अभी हम क्या करेंगे, अब मुझे अनफॉर्चुनेटली ये भी रफ करना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास, अ, स्पेस नहीं है। मैंने एक बेवकूफ़ी कर दी, ये मुझे थोड़ा सा नीचे लिखना चाहिए था। एनीवे, तो वो जो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन था, मतलब ये पूरा का पूरा expression this is equal to D है, राइट। तो this is equal to D खत्म। ये तुम्हारा DAG है फॉर that expression. वो एक्सप्रेशन यहाँ पे मैं एक बार फिर से लिख लेता हूँ ताकि तुम बहुत अच्छे से कंपेयर कर सकोगे। तो अभी वो क्वेश्चन ये है, अगर तुम इस वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करके वापस देखोगे तो आपको ये चीज़ शायद से और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। और अब हम और एक university लेवल का क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो अभी ये हमारा अगला एग्जाम्पल है। इसके अंदर सबसे पहले हम ये वाले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। अब इसके अंदर x इंटू वाई, राइट, तो x इंटू वाई, ओके। अब x into y plus x into y है, मतलब और एक बार x इंटू वाई है, तो क्या हम और एक बार x इंटू वाई लिखते बैठेंगे? DAG में तो बिल्कुल भी नहीं, इसलिए द आंसर इज नो। तो अभी हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे हमें और एक बार x इंटू वाई लिखना भी ना पड़े और इसका मीनिंग भी चेंज ना हो। तो अब हम ऐसा क्या करेंगे, देखो हमें ये पता है कि हम एक बार और x इंटू वाई नहीं लिख सकते, और हमें ये भी पता है कि एक x इंटू वाई हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है, और उस x इंटू वाई को लीड कर रहा है ये मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या एक्सप्रेशन है, x into y plus x into y, ठीक है, तो x into y plus x into y, simple, right. तो बेसिकली इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ये है, और इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को ये प्लस लीड कर रहा है, राइट। अब लीड कर रहा है, इस भाषा का प्रयोग आप एग्जाम में नहीं कर सकते, आपको ये टॉपिक इजी पड़े इसीलिए ऐसी भाषा का इस्तेमाल मैं यहाँ पे करता हूँ। अगर आपको ये जानना है कि एग्जाम में क्या लिखना है, उसके लिए आप हमारे नोट्स रेफर कर सकते हो। नोट्स में आपको enough number of solve examples भी मिल जाएंगे, तो उसका टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे वापस आते हैं, देखो तो ये एक्सप्रेशन हो गया, उसके बाद माइनस दिस एक्सप्रेशन। अब माइनस को हम थोड़ा सा बाजू में रखते हैं और पहले इस एक्सप्रेशन के ऊपर फोकस करते हैं। तो अभी इस एक्सप्रेशन को उसी तरीके से हमें सॉल्व करना है जैसे हमने इस एक्सप्रेशन को सॉल्व किया था। देखो ए इंटू बी, तो ए इंटू बी, सिंपल। अब उसके बाद वापस प्लस वापस ए इंटू बी है, राइट, तो प्लस यहाँ पे क्या हम वापस ए इंटू बी लिखते बैठेंगे? नहीं, क्योंकि then a into b, a into b same हो जाएगा। तो हम ऐसा क्या करें जिससे यहाँ पे हमें एक ए इंटू बी लिखना भी ना पड़े और इसका मीनिंग भी चेंज ना हो। देखो अब हमें ये पता है कि यहाँ पे एक ए इंटू बी ऑलरेडी है, तो instead of writing an a into b here extra, हम डायरेक्टली इसको इसी से कनेक्ट कर देंगे। Simple, a into b plus a into b, okay, मतलब बेसिकली यही एक्सप्रेशन, राइट। तो ये एक्सप्रेशन हो गया और ये भी एक्सप्रेशन हो गया। अब this expression minus this expression है, तो this expression minus this expression, और ये आपने इस एक्सप्रेशन को ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दिया है with the help of DAG. अब मुझे कमेंट सेक्शन में सच सच बताओ कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। ये हमारा Playlist है, इस Playlist के अंदर आपको इस सब्जेक्ट के सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you.